हेलो दोस्तों, Agyat ek khoj में आप सभी का स्वागत है। यह चैनल हमारे जैसे जिज्ञासु व्यक्तियों के लिए है जो स्वयं की तलाश में अपने धर्म से जुड़ना चाहते हैं और हमारे प्राचीन ग्रंथों से जुड़ी सच्ची अज्ञात कहानियों और तथ्यों को पढ़ना, सुनना और उस पर चर्चा करना चाहते हैं। आज का हमारा तथ्य है वैदिक कैलेंडर। भूलते जा रहे हैं हम अपने वैदिक कैलेंडर को। हमारे वैदिक महीनों के नाम हैं चैत्र, वैशाख, ज्येष्ठ, आषाढ़, श्रावण, भाद्रपद, अश्विन, कार्तिक, मार्गशीर्ष, पौष, माघ, फागुन। चैत्र मास ही हमारा प्रथम मास होता है। जिस दिन ये मास आरंभ होता है उसे ही वैदिक नववर्ष मानते हैं। भारतीय नववर्ष का पहला दिन यानी सृष्टि का आरंभ दिवस, श्री राम एवं महाराज युधिष्ठिर का राज्य अभिषेक दिवस, माँ दुर्गा की साधना, चैत्र नवरात्रि का प्रथम दिवस, आर्य समाज का स्थापना दिवस। चैत्र मास अंग्रेजी कैलेंडर के अनुसार मार्च अप्रैल में आता है। चैत्र के बाद वैशाख मास आता है जो अप्रैल और मई के मध्य में आता है। ऐसे ही बाकी महीने आते हैं। फागुन मास हमारा अंतिम मास है जो फरवरी और मार्च में आता है। फागुन की अंतिम तिथि से वर्ष की समाप्ति हो जाती है। फिर अगला वर्ष चैत्र मास का पुनः तिथियों का आरंभ होता है, जिससे नववर्ष आरंभ होता है। हमारे समस्त वैदिक मास महीनों के नाम 28 में से 12 नक्षत्रों के नामों पर रखे गए हैं। जिस मास की पूर्णिमा को चंद्रमा जिस नक्षत्र पर होता है, उसी नक्षत्र के नाम पर उस मास का नाम हुआ। चित्रा नक्षत्र से चैत्र मास, विशाखा नक्षत्र से वैशाख मास, ज्येष्ठ नक्षत्र से ज्येष्ठ मास, पूर्वाषाढ़ या उत्तराषाढ़ से आषाढ़, श्रावण नक्षत्र से श्रावण मास, पूर्व भाद्रपद या उत्तरा भाद्रपद से भाद्रपद, अश्विनी नक्षत्र से अश्विन मास, कृतिका नक्षत्र से कार्तिक मास, मृगशिरा नक्षत्र से मार्गशीर्ष मास, पुष्य नक्षत्र से पौष मास, माघ मास से माघ मास, पूर्व फागुनी या उत्तर फागुनी से फागुन मास।
इस साल 13 अप्रैल यानी आज से हिंदू नववर्ष 2078 प्रारंभ हो रहा है। हिंदू नववर्ष को विक्रम संवत के नाम से भी जाना जाता है, जो कि चक्रवर्ती सम्राट विक्रमादित्य ने स्थापित किया था। ऐसे हमारे सनातन, पुरातन एवं गौरवपूर्ण नववर्ष के प्रथम दिवस के अवसर पर आपको तथा आपके परिवार को अनंत मंगल कामनाएं। आपको ये वीडियो कैसी लगी? अपने व्यूज हमसे कमेंट्स में ज़रूर शेयर करें। धन्यवाद।